नमस्कार साथियों, डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली जाएगी। डिक्टेशन ठीक पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। जिज्ञासु मन के विचारों को व्यवहारिक रूप प्रदान करना ही सृजन है विराम। वस्तुतः सृजनात्मकता ईश्वर का उपहार है जो चिंतन को निखारता है विराम। यह एक प्रकार से नए रास्ते पर चलने के समान होता है विराम। यह ऐसी कला है जिसमें रंग रूप, जाति, लिंग और आयु की सीमाएं नहीं होती हैं विराम। यह भावुक हृदय की संवेदनाओं का दर्पण होता है विराम। इसमें किसी को नियमों या बंधनों में बांधा नहीं जा सकता विराम। लेखन, चित्रकारी, संगीत, परिधान, सज्जा, मूर्तिकला, पाककला और न जाने कितनी ही विधाओं में आज सृजनात्मकता अपनी अभिव्यक्ति पा रही है विराम। पैरा। आज कोरोना काल में सृजनशील विचारों की होड़ सी लग गई है विराम। सृजनात्मकता किसी व्यक्ति की मनोदशा को भी दर्शाती है विराम। यह एक प्रकार से ध्यान समाधि से जुड़ जाने की ही प्रक्रिया है विराम। एक ही क्रिया को बारंबार एकाग्र होकर करते रहना आध्यात्मिक संतुष्टि देने के समान होता है विराम। हमें अपनी व्यस्त दिनचर्या में से तनिक समय निकालकर किसी सृजनात्मक अभिरुचि को देना चाहिए विराम। इससे हमें असीम आनंद की प्राप्ति हो सकती है विराम। पैरा। सृजन करने की क्षमता थोड़ी बहुत हर किसी में विद्यमान होती है विराम। बस उसे खंगालने की आवश्यकता होती है विराम। सृजन के माध्यम से व्यक्ति सभी द्वेष दुविधाओं से मुक्त हो सकता है विराम। नूतनता, परिवर्तन और चिंतन एक विस्तृत फलक का निर्माण करने में सहयोगी हो सकते हैं और तनाव कम करने में सक्षम भी विराम। दरअसल किसी सृजनात्मक कार्यकलाप के दौरान एक व्यक्ति अपना सभी कुछ उसी में झोंक देता है विराम। ऐसा लगता है कि वह अपने विचारों, भावनाओं को कुरेदते हुए मानो स्वयं की खोज में लगा हुआ हो विराम। हालांकि दूसरों की भावनाओं को ठेस पहुंचाना सृजनात्मकता नहीं हो सकती है विराम। बहरहाल सृजन किसी भी विधा से हो, हमारी जीवन शैली का अभिन्न अंग बन सभी को सौंदर्य से भरपूर आनंद का प्रतिभागी बना सके। हमें ऐसे प्रयास अवश्य करने चाहिए विराम। धन्यवाद साथियों।